आगम के एक एक वचन में अनंत अर्थ गर्भित है। इसी कारण सिद्धांत हो या अध्यात्म, सब आगम की देन है। ऐसी समझ प्रदाता एवं सम्यक दृष्टि आरंभिका जिन वाणी माता का मार्गदर्शन इस पंचम आर्य में परम उपकारी है। अपनी निजी संवेदना के तले हम यह उजागर करना चाहते हैं, आगम ज्ञान ने ही हमारे भीतर अध्यात्म की अलख जगाई एवं सहजानंद के अनुभव हेतु निष्पक्ष होने की आवश्यकता जतलाई। प्रत्युत तात्विक दृष्टिकोण ने आत्मविचार की दिशा दिखलाई। यही कारण है श्रृंखलाबद्ध सदनिमित्तों के तले ऐसी पात्रता तैयार हुई, जिससे निरंतर एकांत सेवन एवं सतत एकत्व के चिंतन का अवसर लेने हेतु इन कदमों ने सन 2019 में गुजरात की धरा का संस्पर्श कर आत्मोत्कर्ष का द्वार खोला। कहना तो यह है, इसी गुजरात प्रवास दौरान श्रीमद् राजचंद्र आश्रम ईडर की पावन भूमि पर गुफाओं में साधना करने का मौका मिला। तत्रस्थ श्रीमद् राजचंद्र लाइब्रेरी में हमें कुछ हस्तलिखित पन्ने प्राप्त हुए, जो एक अनामी आत्मसाधक द्वारा गुजराती भाषा में लिखित थे। उसका स्वाध्याय करते हुए एक पन्ने पर आत्मा के इन साठ नामों का उल्लेख मात्र था। एक साथ एक ही पन्ने पर आत्मा के इन साठ नामों को पढ़कर हमारे भीतर अनामी आत्मा के प्रति एक अपूर्व उल्लास जागा। उन नामों का उच्चारण करने मात्र से चिंतन में सहज गहराई आती गई और एक ऐसा अनूठा आह्लाद आया जैसा आज तक नहीं आया था। यूँ एक अलग संवेदन होता रहा, मैं ही मैं हूँ, मेरे अलावा मुझ में और कुछ है ही नहीं, मैं ही जिनवर हूँ, मैं ही सिद्ध परमात्मा हूँ, ऐसा भासित हुआ। इस एहसास को अभिव्यक्त तो नहीं किया जा सकता, मगर इतना अवश्य कह सकते हैं, जब आप अपने छोटे बच्चे को बहुत प्यार करते हो, तब जैसे उसे अनेक नामों से पुकारते हो, ये मेरा चिंटू है, ये मेरा पिंटू है, ये मेरा बबलू है, ये मेरा गोलू है, इस तरह बोलते जाते हो और उसे गले लगाते जाते हो। उस समय आप उसके साथ कैसा निराला एकत्व महसूस करते हो।
ऐसा ही कुछ उस समय हमें अपने से अपने में सहज हो रहा था। तथापि इतना अंतर है, आप और आपका बेटा इस तरह दो है। जहाँ दो है वहाँ भेद है। इसी तरह जिन भक्ति एवं गुरु भक्ति में भी दो है। इसलिए देव, गुरु एवं शास्त्र की भक्ति को भी भेद भक्ति कहा। मगर निज स्वरूप भक्ति में भक्ति करने वाला एवं जिसकी भक्ति की जा रही है, वे दोनों अलग अलग नहीं होने से यह अभेद भक्ति है। सचमुच अभेद स्वरूपी आत्मा की यह अभेद भक्ति अभेद होने के लिए है। यहाँ जानने वाला भी मैं और जानने में आने वाला भी मैं, यानी मैं ही मैं हूँ। ज्ञाता भी मैं, ज्ञेय भी मैं और ज्ञान भी मैं, भक्त भी मैं, भगवान भी मैं और भक्ति भी मैं ही हूँ। ऐसी अभेद भक्ति आत्मानुभूति को प्रत्यक्ष करती है। वस्तुतः आत्मा अनामी तत्व है, इसलिए उसका कोई नाम नहीं है। तथापि नाम के बिना अनामी आत्मा की अनंत महिमा को उजागर नहीं किया जा सकता। आत्मा के साठ नाम भी अलग अलग तरीके से स्वरूप का ही गोलन कराते हैं एवं स्वसन्मुख कराते हुए निज घर लौटा देते हैं। ज्ञातव्य है, जब जूम के माध्यम से आत्मचिंतन के सेशन में 40 आत्मचिंतन एवं उसकी परावर्तना के साथ रिकैप सेशन की पूर्णाहुति हुई, तब ऐसा भाव जागा, क्यों न हम सब मिलकर अब इन आत्मचिंतन के सेशन के तले इन साठ नामों द्वारा निज स्वरूप भक्ति का आनंद ले। क्या पता इस अभेद भक्ति में अवगाहन करते हुए आत्मार्थी आत्मानुभूति का रसास्वादन कर ले। इस तरह जूम के द्वारा निरंतर आत्मस्वरूप का चिंतन, मंथन और गोलन 48 सेशन तक होता रहा। पश्चात भाव जागा, यह श्रुतामृत जिनके कानों का विषय नहीं बन पाया, उनके लिए आँखों का विषय बने। जिन्होंने इसका श्रवण किया है, वे भी पठन के माध्यम से आत्म संस्कारों को सुदृढ़ करें। एतदर्थ इसका प्रकाशन निज स्वरूप भक्ति की प्रस्तुति का श्रेय पा रहा है।
स्मरण रहे, इसमें हमारा कुछ नहीं है, सब कुछ जिनवाणी माता का प्रशस्त प्रसाद है। इन साठ नामों द्वारा निजात्म स्वरूप का जितना चिंतन, मंथन, स्मरण और गोलन होगा, उतनी आत्मसन्मुखता सधेगी। सचमुच आत्मा की बात अर्थात अपनी बात सुनने को मिलना भी अति दुर्लभ है। यही कारण है अनादिकाल से आज तक जितनी बात भी आत्मा की बात सुनने का अवसर आया, हमने उसे टाल दिया। यदि सुना भी तो मन से नहीं सुना, इसलिए सुना अनसुना हो गया। अब इस सहज सुलभ अवसर को मत खोना। भाव से बिककर आदरपूर्वक पूर्ण उल्लास के साथ इसे ग्रहण करना, इसका सेवन करना। एक बात ख्याल में रखना, निज स्वरूप भक्ति में यहाँ स्वरूप शब्द पर जोर दिया है। निश्चय नय का चश्मा लगाए बिना आत्मा का शुद्ध स्वरूप दिखाई नहीं दे सकता। निज शुद्धात्मा निश्चय नय का विषय है, जिससे प्रयोजन की सिद्धि होती है। यही परमार्थ है। सोचो, जब तक अपने शुद्ध स्वरूप की पहचान न हो तब तक निज स्वरूप भक्ति नहीं हो सकती। जब तक आपको यह मानने में न आए मैला दिखाई देने वाला ये कपड़ा साफ ही है, तब तक कपड़े की सफाई संभव नहीं। अगर आपका मानना ऐसा है मैला कपड़ा कभी भी साफ नहीं हो सकता क्योंकि मैल कपड़े के अंदर चला गया है, तो आप उस कपड़े को डस्टबिन में डाल दोगे। इसी तरह सबसे पहले आत्मा के त्रिकाल शुद्ध स्वरूप का निश्चय हो, तभी निज स्वरूप भक्ति के तले बाहर में भी शुद्धि प्रकट होगी। अध्यात्म की उद्घोषणा है। अशुद्धि को देखने से या अशुद्धि को हटाने से अशुद्धि दूर नहीं होती। जब तक अपने त्रिकाल शुद्ध स्वरूप को जानकर उसका चिंतन मंथन न करो। तनिक विचार करो, आज तक हमने क्या किया? अपने को एक बार भी निश्चय दृष्टि से नहीं देखा। अनादिकाल से आज तक भी व्यवहार दृष्टि से देखा तो क्या हुआ? अपने को सदा रागी माना, द्वेषी माना, कषाई माना और पापी माना।
जब तक राग द्वेष खत्म नहीं होंगे मोक्ष नहीं मिलेगा, ऐसा माना। इसलिए राग द्वेष को घटाने और हटाने हेतु नानाविध व्रत नियम, त्याग संयम आदि विविध तप जप के धर्म अनुष्ठान किए, उसका आलंबन लिया। तथापि सबका अनुभव है आज तक सफलता नहीं मिली, कदाचित मिल भी गई तो टिकी नहीं। इसलिए निश्चय दृष्टि से सर्वप्रथम निज शुद्ध आत्मा का स्वरूप पहचानो। निश्चय नय का जो विषय है वह मैं हूँ, ऐसा निश्चय करो। तब पता लगेगा कर्मों ने मुझे छुआ ही नहीं, रागी द्वेषी मैं हुआ ही नहीं, और शरीर के साथ होते हुए भी मैं देह से भिन्न ही रहा। इसलिए मैं आज भी अभी भी सिद्ध भगवान जैसा ही हूँ। इस तरह जब तक निज शुद्ध आत्मा की शरण ग्रहण नहीं करेंगे तब तक निज स्वरूप भक्ति नहीं होगी। इसलिए याद रखना, आगम की पढ़ाई जब पूर्ण होती है तब अध्यात्म में प्रवेश होता है। आगम दर्शाता है तू रागी द्वेषी है, तूने कर्म बांधे हैं, तू अनादिकाल से कर्मों को भोग रहा है। अब राग द्वेष को घटा और वीतरागता को प्राप्त कर। परंतु जब राग द्वेष को मंद करने पर वे कभी मंद हुए और कभी तीव्र हुए, तब अध्यात्म ने दृष्टि दी। राग द्वेष को घटाने से राग द्वेष नहीं घटते और ना ही कर्मों को कम बांधने से कर्म बंधन टलते हैं। इसलिए एक बार अपने को निश्चय नय का चश्मा लगाकर देख, तू मलिन दिखता है मगर कहीं से भी मलिन हुआ नहीं है। तेरा सिद्धत्व तुझ में सदा ही सुरक्षित है। तेरा अनंत गुणों का खजाना जैसा था वैसा ही है। इस तरह निश्चय से निज स्वरूप की महिमा आती है, तब निज स्वरूप भक्ति का सूत्रपात होता है। एक बार यह रहस्य उद्घाटित हो जाए, मैं रागी द्वेषी दिखता हूँ मगर हुआ नहीं हूँ, तब निज शुद्ध आत्मस्वरूप का निर्णय होता है। पश्चात आत्मानुभूति दूर नहीं है। हम भावना पाते हैं निज स्वरूप भक्ति में सबको आत्म प्रतीति हो, आत्मदर्शन हो, सम्यक दर्शन हो, सभी शीघ्र सिद्धालय वासी हो। निज स्वरूप महिमा।
भक्ति का भाव सबके भीतर होता है और भक्ति करना भी सबको आता है। आज तक हमने माता पिता, विद्या गुरु, धर्मगुरु एवं अरिहंत सिद्ध परमात्मा की भक्ति बहुत बार की है, मगर एक बार भी निज स्वरूप भक्ति नहीं की और न कभी स्वसन्मुख हुए। प्रश्न होना सहज है, निज स्वरूप भक्ति क्यों करे और इससे क्या होगा? जिन वाणी कहती है निज स्वरूप भक्ति करो तो आपके सारे कार्य हो जाएंगे। ऐसी ऑल इन वन यह निज स्वरूप की आराधना है। तनिक विचार करो, आपके कार्य कौन कौन से हैं? स्पष्ट है, जिसे आप अपना कार्य कहते आए, मानते आए, वे सब आपके कार्य नहीं हैं। जिस कार्य में आपको सफलता न मिले वे आपके कार्य हो ही नहीं सकते। आपका तो एक ही कार्य है, मोक्ष में जाना, तो उसके लिए कर्म का क्षय करना है और राग द्वेष घटाने में भी लगना है। फिर भी आज तक न सम्यक दर्शन मिला, न kevelgyan, न मोक्ष। इस तरह एक भी कार्य सिद्ध नहीं हुआ। इसका अर्थ है मेरे कार्य जो सम्यक दर्शन आदि है वे मुझसे ही सिद्ध होंगे। मेरा कार्य मेरे आश्रय से ही होगा, अर्थात निज स्वरूप को जानने से, उसकी महिमा लाने से होगा। इसी के लिए निज स्वरूप की भक्ति आवश्यक है। एक बात निश्चित है, मैं आत्मा हूँ, मैं शुद्ध आत्मा हूँ। इतना सुनने, जानने या कहने मात्र से आत्मस्वरूप समझ नहीं आता, और जब तक निज स्वरूप की महिमा न आए तो आत्मानुभव कैसे संभव है? जैसे आपको किसी ने बताया मैं दिल्ली जाकर आया हूँ और मुझे बहुत मज़ा आया। आपने सोचा दिल्ली भारत की राजधानी है तो आनंद तो मिलता ही होगा। आप भी जुगाड़ बिठा के दिल्ली आए, चार पांच दिन दिल्ली में रहे, मगर आपको कोई आनंद नहीं आया। अतः आपने मित्र से कहा मैं भी दिल्ली गया, वहाँ चार पांच दिन रहा, मगर मुझे ऐसा मज़ा नहीं आया जैसा तुम्हें आया। उसने फौरन कहा, क्या तुमने दिल्ली में कुतुब मीनार, लाल किला, संसद भवन, अक्षरधाम नहीं देखा? चार पांच दिन रहे फिर भी क्या दिल्ली में घूमे फिरे नहीं? तब आपने कहा नहीं, मुझे तो यह सब पता ही नहीं था। तब उसने कहा सिर्फ दिल्ली जाने से आनंद नहीं मिलता जब तक वहाँ घूमो फिरो नहीं, अर्थात दिल्ली का स्वरूप जब तक नहीं देखो तब तक मज़ा नहीं आता।
ठीक इसी प्रकार मैं शुद्ध आत्मा हूँ ऐसा जान लेने मात्र से आत्मानुभव नहीं होता। जब तक आत्मा के स्वरूप में अपने उपयोग को घुमा फिरा न लो, अर्थात जब तक उसमें अपनापन न करो, तब तक आनंद नहीं आता। मैं शुद्ध आत्मा हूँ तो मैं कैसा हूँ, मैं कहाँ हूँ, क्या मेरा वैभव है, इत्यादि जानने समझने के लिए ही आत्मा के साठ नामों द्वारा यहाँ निज स्वरूप की महिमा को उभारा गया है। एक बात सुनिश्चित है, जब तक महिमावान की महिमा नहीं आएगी तब तक हमारा उपयोग उस ओर नहीं जाएगा। उपयोग की स्वसन्मुखता के लिए ही निज स्वरूप भक्ति है। ख्याल रहे, निज स्वरूप तो जैसा है वैसा ही अनादि अनंत काल से मौजूद है, मगर उसके बारे में हम बेखबर हैं, तो हमारा अटेंशन उस तरफ नहीं जाता। जैसे एक व्यक्ति है और उसके पास दो बड़े कोहिनूर हीरे हैं। कुछ संयोग ऐसा बना कि उसे टैक्सी में जाना पड़ा। अब सोचो, टैक्सी में बैठने वाले उस व्यक्ति का ध्यान कहाँ पर है? न वह ड्राइवर को देखता है, न रोड को देखता है, न रास्ते पर चलने वाले लोगों को देखता है और न बाहर के नज़ारे देखता है। हालाँकि उसकी आँखें खुली है, कान भी खुले हैं, वह बीच-बीच में ड्राइवर से बातें भी कर लेता है, तथापि उसका पूरा अटेंशन अपने डायमंड पर है। चाहे वह उन डायमंड को आँखों से नहीं देख रहा और न हाथों से स्पर्श भी कर रहा है, फिर भी उसका पूरा अटेंशन वहीं है, क्योंकि वो जानता है मेरे पास मूल्यवान वस्तु है। तनिक विचार करो, ड्राइवर की टैक्सी में दो कोहिनूर हीरे हैं, मगर वह ड्राइवर बेखबर है क्योंकि उसे पता नहीं है, इसलिए वह गाड़ी चलाने में मस्त है। स्पष्ट है, टैक्सी में हीरे हैं, मगर जिसे पता है और जिसकी जेब में है उसे ही उसकी महिमा है। जिसे महिमा है उसका उपयोग बारंबार वहाँ अवश्य जाएगा। इतना ही नहीं, उसका ध्यान वहीं अटका भी रहेगा। आशय स्पष्ट है, निज शुद्ध आत्मा हम सब है, मगर उसके स्वरूप का पता नहीं होने से हमें उसकी महिमा नहीं आती। इस कारण अटेंशन भी वहाँ न जाता है न टिकता है। निज स्वरूप की आराधना करते हुए निज की महिमा आती जाएगी तो निज निधि में उपयोग समाता जाएगा।
समझना यह है, आत्मनिधि की पहचान से अंदर की प्यास तीव्र होती है, भीतर से एक अलग उल्लास आता है और निज स्वरूप में स्वतः ही अपनापन होता है। इस तरह निज स्वरूप भक्ति में आत्मानुभव की विधि का रहस्य छिपा है। आपने उस सपेरे को देखा होगा जो सांप को वश करने के लिए बीन बजाता है। यह भी सत्य है, उस समय सपेरे की दृष्टि सांप पर ही होती है, बीन पर नहीं। बीन बजाने का तो केवल कार्य हो रहा है, परंतु चहुं और मधुर स्वर लहरियां फैल रही है, मगर बीन बजाने वाले की दृष्टि बीन पर नहीं है। सोचो, यदि सपेरे को बीन पर ही दृष्टि रखनी हो तो वह घर में ही बीन बजा लेता, सांप के सामने नहीं बजाता। मगर सांप को वश में करना उसका लक्ष्य है। कार्य हो रहा है बीन में और दृष्टि सांप पर है। वह सपेरा बीन बजाते हुए सांप के चारों ओर घूमता है और एक समय ऐसा आता है कि सांप उसके वश में हो जाता है। ठीक उसी प्रकार निज स्वरूप भक्ति की यह बीन यहाँ साठ नामों के माध्यम से बजने वाली है। तथापि बीन पर ध्यान नहीं रखना, तनिक विचार करो। सांप और सपेरा दो अलग अलग है, फिर भी सांप वश में हो जाता है, मगर निज स्वरूप तो अभेद है। इसलिए निज स्वरूप भक्ति की बीन बजाते चलो, बजाते चलो और दृष्टि निज स्वरूप पर रखो। सचमुच छोटा सा काम और बड़ा इनाम, जहां खुद से ही खुद को पुरस्कार मिलता है, ऐसी निज स्वरूप की महिमा है। मगर अनादिकाल से आज तक मैंने सर्वश्रेष्ठ सारभूत तत्व आत्मा कभी ग्रहण नहीं किया। सबसे सुंदर जो निःशुद्ध आत्मा है उसे अपनापन का पुरस्कार नहीं दिया। इसके पीछे अनेक कारण हैं। पहला कारण यही है, पता नहीं था या सुना भी नहीं था, कभी सुनकर भी नहीं सुना, क्योंकि सुनने वाले भी सभी कहाँ सुनते हैं। एक कारण ये भी है, सुनने के बाद उल्लास नहीं जागा, बहुमान नहीं आया अथवा इतना सारपूर्ण भासित नहीं हुआ। कभी उल्लास आ भी गया तो यह निर्णय नहीं हो पाया कि यही मैं हूँ। कभी निर्णय हुआ तो इतना पक्का निश्चय नहीं हो पाया कि इसके अलावा मैं और कुछ हूँ ही नहीं। इस प्रकार भावना भी नहीं भाई तो भाव भासित नहीं हुआ। भावों में रस आया तो वहीं अटक गए।
इसलिए आज तक निज अस्तित्व का ग्रहण नहीं हो पाया। अब इस निज स्वरूप भक्ति के माध्यम से निज निधि की पहचान से लेकर अस्तित्व ग्रहण तक पहुंचने का भरसक प्रयास करना, ताकि आत्मा का अनुभव स्वतः सहज रूप से अवश्य होगा। इस तरह निज स्वरूप का गोलन, चिंतन, मंथन के तले आपके सारे कार्य स्वयंमेव सिद्ध होंगे। एक मीठी सलाह, निज स्वरूप भक्ति की धारा को अनामी आत्मा के साठ नामों के तले इस प्रकार से प्रवाहित करना। सर्वप्रथम चिंतन चिराग के द्वारा अपने को भक्ति के भावों से भिगो देना। उसके पश्चात स्वरूप आराधना के तले स्वयं को स्वयं से भावना द्वारा भासित करना एवं अंत में भजन के माध्यम से निज स्वरूप सेवन का पुरजोर अभ्यास करना, ताकि निज निधि निज में समा जाए।
मैं ज्ञान शरीरी आत्मा हूँ, मैं चैतन्य मात्र आत्मा। अब आत्मा के सन्मुख होना है, अपने घर में आना। अब आत्मा के सन्मुख होना है, अपने घर में आना। मैं हूँ जिनवर, मैं हूँ तीर्थंकर, मैं ही सिद्ध परमात्मा। अब आत्मा के सन्मुख होना है, अपने घर में आना। परिपूर्ण हूँ कृत कृत्य मैं, नित्य निरावलंबी। चैतन्य धाम सुख धाम हूँ मैं, निर्विकल्प स्वरूपी। ध्रुव धाम हूँ, ध्रुव तत्व हूँ, अनंत शक्ति में रमना। अब आत्मा के सन्मुख होना है, अपने घर में आना।
अभेद हूँ, अखंड हूँ मैं, अजर अमर अविनाशी। विज्ञान घन हूँ, अपरिणामी, मैं तो मोक्ष स्वरूपी। निराकुल हूँ, निरावरण हूँ, निज शुद्ध स्वरूप में आना। अब आत्मा के सन्मुख होना है, अपने घर में आना। निष्कंप हूँ, निर्भय हूँ, मैं तो ध्रुव त्रिकाली। मैं सदा ही प्रसिद्ध हूँ, वीतराग स्वरूपी। पर्याय निरपेक्ष द्रव्य हूँ मैं, सहज स्वाश्रित रहना। अब आत्मा के सन्मुख होना है, अपने घर में आना। सूक्ष्म हूँ मैं, स्वयं पुंज हूँ, समझ का घन पिंड हूँ। अनंत वीर्य का स्वामी हूँ मैं, स्वरूप में निष्ठ हूँ। ध्येय स्वरूपी, ध्यान स्वरूपी, नित एक रूप में रहना। अब आत्मा के सन्मुख होना है, अपने घर में आना। परम गुरु हूँ मैं ही प्रभु हूँ, अनादि अनंत हूँ। अनंत गुणों का धारक हूँ मैं, चिन्मात्र वस्तु हूँ। परिणामों से शून्य हूँ मैं, अंतर्मुखी रहना। अब आत्मा के सन्मुख होना है, अपने घर में आना।
अकषाई अव्यक्त हूँ, शांत रस का धारी। अनंत पुरुषार्थ का धाम हूँ मैं, श्रद्धेय स्वरूपी। एक ज्ञायक भाव हूँ मैं मैं ही कारण परमात्मा। अब आत्मा के सन्मुख होना है, अपने घर में आना। अनुभूति स्वरूप हूँ मैं, आवश्यकता से रहित हूँ। अचल अमल हूँ, सिद्ध स्वरूपी मैं सदा ही प्राप्त हूँ। उपयोग स्वरूपी त्रिकाल सत मैं प्रत्यक्ष स्वरूप में आना। अब आत्मा के सन्मुख होना है, अपने घर में आना। सावधान स्वरूपी हूँ मैं, अनंत गुणों का धाम। सिद्धालय में होगा मेरा चिरकाल विश्राम। सहजानंदी शुद्ध स्वरूपी ज्ञानानंद में रमना। अब आत्मा के सन्मुख होना है, अपने घर में आना। अब आत्मा के सन्मुख होना है, अपने घर में आना। है अपने घर में आना।